तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एकदम अच्छी तरीके से बताने वाला हूँ टैग यू एप कैसे यूज करते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो साइड में आपको एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाई दे रही होगी तो मैंने टैग यू एप पे प्ले स्टोर्ट से डाउनलोड कर लिया है अब आपके सामने इसे ओपन करता हूँ तो आप जैसे इसे ओपन करेंगे आपके फोन पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा टैग यू एप पे कैसे यूज करते हैं अब एकदम ध्यान से समझ लिजे यदि आप एक बड़े यूटूबर बनना चाहते हैं तो तो यहाँ पर आप देखें AI टैक्स के जनरेटर पहला ओप्सन आपको यहाँ पर यह मिलता है तो जैसे यह आप इस पर किलिक करेंगे किलिक करने के बाद यहाँ पर क्या लिखा है input keyword to check तो यहाँ से मैं आ जाता हूँ बाहर और यहाँ पर मैं open करता हूँ YouTube अब आपका चैनल किसी भी category का हो उससे मतलब नहीं है मैं जो आपको बता रहा हूँ वो चीज सीखना है आपको वो important है यहाँ मैं सर्चे पर किलिक करता हूँ और यहाँ पर मैं एक keyword टाइप करता हूँ देखिए आप लोगों के सामने लिखता हूँ YouTube चैनल कैसे बनाए YouTube चैनल कैसे बनाए पर मैं किलिक कर देता हूँ और इसे मैं copy कर लेता हूँ यह कहलाता है keyword अब बापस से हम इस application में आ चुके हैं अब यहाँ पर मैं इस keyword को paste करता हूँ आप logo के सामने मैंने paste किया और यहाँ पर check पर किलिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि add आ रही है तो इस application में add आती है तो आपको यहाँ पर cut पर किलिक कर देना है अब यहाँ पर क्या लिखा है suggested keyword हमने कौन सा keyword डाला था YouTube channel कैसे बनाए और यहाँ पर देखे कितने सारे keyword आ गए है यह application हमें suggest कर रही है कैसे बनाए YouTube channel YouTube channel कैसे बनाए YouTube channel कैसे बनाए PC और मैं नीचे के और scroll करता हूँ तो आप देख सकते कितने सारे keyword यह हमें suggest कर रही है कि आपके लिए कौन सा बैच्ट है तो आपको इस तरीके से एक keyword डालना है यह application खुदी आपको keyword suggest करेगी अब दूसरा option यहाँ पर क्या देखता है SEO checklist तो आप SEO checklist पर click कीजे अभी इसका क्या यूज़ है मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर कह लिखा है पेच्ट YouTube video link and click check तो सबसे पहले हमें जिस भी वीडियो का SEO देखना है हमें उस वीडियो का link के चाहिए तो मैं इस application से बाहर आ जाता हूँ देखे बापस से मैं YouTube पर आ जाता हूँ यहाँ से मैं चलता हूँ मेरी profile picture पर और यहाँ से मैं चलता हूँ view channel पर और यहाँ से चलता हूँ videos पर यहाँ एक काम करता हूँ home पर ही रहता हूँ और इस 3 dot पर click करता हूँ और यहां से share पर click करता हूँ यहां पर लिखा है copy link के तो मैं इस link के को copy कर लेता हूँ copy करने के बाद बाद बापस मैं कहां आता हूँ tag you पे अब यहां पर आपको जिस भी वीडियो का SEO चेक करना है उस वीडियो की आपको link के ले लेना है तो मैंने एक वीडियो की link के ले ली उस link के को मैंने यहां page कर दिया अब page करनने के बाद क्या है check का option है तो मैं इस check पर click करता हूँ आप यहां पर देख सकते हैं मैं अपने वीडियो का SEO देख सकता हूँ तो दोस्तों ध्यान से देखिए बही थंबनेल दिखा रहा है बही title दिखा रहा है जिसका हमने URL कॉपी किया और यहां पर हमें SEO दिखाई दे रहा है 7 नमबर का SEO रहता है जिसमें से हमें 6 नमबर मिले है हमारा जो एक नमबर कटा है वो हमने क्या लिखा है वीडियो title lengthage too long मतलब इस वीडियो का title हमने 60-70 character से ज़्यादा लिख दिया है बाकी मेरा SEO एकदम चाहिए तो इस तरीके से आप किसी भी वीडियो का SEO चेक कर सकते है अब यहां पर क्या लिखा है suggest keyword तो मैं यहां पर click करता हूँ यहां लिखा है input keyword to check तो मैं यहां पर कोई भी keyword डाल देता हूँ देखे मैंने YouTube से copy करके रखा है YouTube पर वीडियो कैसे upload करे यह keyword क्या लाता है याद रखिएगा दोस्तो बहुत से लोगों को पता ही नहीं तो यहां पर मैं check पर click करता तो यहां पर आप देख सकते हैं कि कुछ suggested keyword आ गये है यह मिलता जुलता जिसे आप अपने वीडियो के title में लगा सकते हैं बापस से मैं चलता हूँ back एक बार फिर से back आता हूँ अब यहां पर क्या लिखा है rank के checker यह बहुत ज़्यादा important है कैसे मैं आपको समझाता हूँ देखे मैं rank के checker पर click करता हूँ तो यहां पर आपको दो option दिख रहे हैं पहले option में यह बोला है कि आप वीडियो की link के paste कीजिए और दूसरे option में क्या बोला है आप keyword लिखिए तो अभी मैं क्या करता हूँ मेरे ही वीडियो का एक URL मैंने copy करके रखा है यहाँ पर मैं paste कर देता हूँ मैंने paste कर दिया अब मैं चलता हूँ YouTube app पर YouTube app पर चलने के बाद मैं यहाँ पर लिखता हूँ YouTube channel की settings कैसे करे मैंने एक वीडियो बनाई थी YouTube channel की settings कैसे करे तो इस keyword को मैं यहाँ से copy कर लेता हूँ copy करने के बाद इस keyword को यहाँ पर paste कर देता हूँ अब मैं इस check पर click करता हूँ दोस्तों यहाँ पर देखे मेरे वीडियो का thumbnail और मेरे वीडियो का title दिखा रहा है YouTube channel की setting कैसे करे जो अभी हमने डाला था तो आप यहाँ पर देख सकते इस keyword से हमें कौन सी rank के मिली है यहाँ लिखा है rank के greater than 24 अब दोस्तों यहाँ पर आपको find a competitor का option मिलता है तो आपको यहाँ पर click करना है और यहाँ पर आपको एक keyword डालना है जैसे मैं एक keyword डाल देता हूँ YouTube channel की setting कैसे करे और check पर click कर देता हूँ तो इस keyword पर और भी YouTuber में वीडियो बनाई होगी तो कौन top पर है इस keyword पर मतलब YouTube सर्चे पर कोई type कर रहा है YouTube channel की setting कैसे करे तो किन top 5 YouTuber का वीडियो आ रहा है वो चीज यहाँ पर दिखाई देता है यादि आपका भी top 5 पर आ रहा है तो आपका भी दिखाई देगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं इनका वीडियो दिखा रहा है नमबर 2 पर इनका नमबर 3 पर इनका नमबर 4 पर इनका नमबर 5 पर इनका इनके आपको टाइटल, टेग, थंबनिल सब कुछ दिखाई देते हैं मतलब इस कीवर्ड को कोई सर्च कर रहा है तो top 5 पर इन लोगों का वीडियो दिखाई दे रहा है अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक और और औसन मिलता है get tag से from URL जैसे आप किसी भी वीडियो के tag देखना चाते है कि उन्होंने क्या लगा है तो आप यहाँ पर click कीजे click करने के बाद यहाँ पर आपको उस वीडियो का URL पेच्ट कर देना है और आपको check पर click कर देना है तो उसने अपने वीडियो में जो भी tag लगा है वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे तो यहाँ पर देखें दोस्तों मैंने जितने भी tag लगा है वो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है इस तरीके से आप किसी भी वीडियो का URL कॉपी कर दीजे और यहाँ पेच्ट कर दीजे तो आप किसी भी वीडियो का tag से देख सकते है अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक और option मिलता है टॉप tag से of today मतलब आज के जो टॉप tag से है वो यहाँ पर यह दिखाता है लेकिन इसके लिए आपको इसे खरीदना पड़ेगा जैसे ही आप इस पर click करते है तो आप यहाँ पर देख सकते है 280 रुपे यह हमसे मांग रहा है otherwise आप free में भी इसका यूज कर सकते है यहाँ पे shop more app और भी इन्होंने app पर बनाए है तो आप उनको भी check out कर सकते है तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको अच्छी तरीके से बताया टैग यू एप पर कैसे यूज करते है वीडियो पसंद जाया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करकर जरूर जाए और हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके बैर आइकन काल पर जरूर प्रेस करें